तो भैया Uncut पहुंच गया है पंजाब की राजधानी चंडीगढ़ में। माहौल में हल्की सी ठंडक है और थोड़ी थोड़ी सी धूप भी है, तो हमने सोचा क्यों ना इस खुशनुमा माहौल में आपकी मुलाकात करवाई जाए पंजाब के एक ऐसे गबरू से जिन्होंने छोटी सी उम्र में ही पंजाब के एजुकेशन सिस्टम को बदलने का बीड़ा अपने ऊपर उठाया है। तो आज उनसे होगी मुलाकात, पूछेंगे उनसे आपके हिस्से के सवाल और साथ ही उनसे होगी ढेर सारी बातचीत, और वो भी Uncut स्टाइल में।
जिस दिन सरकारी स्कूल प्राइवेट से अच्छे हो गए तो पॉलिटिशियंस को मुफ्तखोरी पसंद बहुत है, वो तो टोल के पैसे भी नहीं देते, वो तो ऑटोमेटिकली अपने बच्चों को वहाँ भेजेंगे।
जी ओके,
तो ये schools of eminence will be game changer for Punjab. ਕਿਹੜੀ ਕਲਾਸ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? मेरी ज़मीन तुमसे गहरी है, याद रखना मेरा आसमां भी तुमसे ऊंचा होगा। जब आप सोचते हो कि यार एक तेईस साल का नौजवान आपके लिए फांसी पर चढ़ गया, क्या सोचा होगा उसने? ये सोचा होगा ठीक है मैंने अपनी ज़िंदगी दे दी, अब ये लोग हैं अब इस देश को बनाएंगे। कोई आदमी जाता है अपने घर से, उसको दवाई मिलती है फ्री में, तो भगत सिंह की रूह को शांति मिलती होगी कि यार ये ठीक है। सरकारी स्कूल में शिक्षा अच्छी हो जाए, बिल्डिंग अच्छी हो जाए, तो सुखदेव कहीं ना कहीं बैठकर देखते होंगे कि नहीं यार के दोस्त
कुछ हो रहा है। कुछ ऐसे दोस्त भी हैं जो गाली देके भी बात करते हैं आज भी कि यार फोन नहीं चक रहा, कैसे आप खुद को?
कर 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 लेते हैं जी, कर हाँ कर लेते हैं, कर लेते कोशिश कोशिश करते हैं गाली ना निकले, पर गाली पंजाब में तो अक्सर मुझे याद है एक बारी स्कूल का किस्सा बताता हूँ, तो एक बारी स्कूल में मुझसे गाली निकल गई,
हाँ, ठीक, अच्छा,
तो Alia Bhatt I I like her. मेरी सैलरी का सेवेंटी परसेंट हिस्सा मेरी ई एम आईज़ में चले जाता है।
ओके,
मुझे ऐसा लगता है कि you are waiting for the right person, जब आएगा तब करेंगे, पर ऐसा चाहे मैं सिंगल।
अच्छा,
तो पंजाब में भगवंत मान की सरकार ने चपड़ासी को भी जेल में डाला और मंत्री को भी जेल में डाला है। मैं भी कितने बाहर जाने लगता है कि अच्छा बटर चिकन ही है, मतलब पहला तो है।
हाँ हाँ। हम आज आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं पंजाब के एक ऐसे गबरू से जिसने बहुत कम उम्र में पंजाब की पूरी एजुकेशन पॉलिसी को बदलने का बीड़ा उठाया है। वो ना सिर्फ पंजाब के कैबिनेट मिनिस्टर हैं बल्कि पंजाब के Youngest Cabinet Minister भी हैं। हम बात कर रहे हैं पंजाब के Education Minister Harjot Singh Bains की। सर, आप Youngest Cabinet Minister हैं, उसके लिए आपको शुभकामनाएं पंजाब के। थोड़ा कुछ अपने बारे में बताएं कि क्या चल रहा है।
इंडिया अगेंस्ट करप्शन आंदोलन शुरू हुआ, उसमें लग गए, बीस इक्कीस साल की उम्र थी, अरविंद जी के साथ जुड़ गए और उसके बाद ये अपने आप एक डेस्टिनी लेकर आती रही।
हम्म
चुनाव लड़ा, एक चुनाव हार गए छब्बीस साल की उम्र में, दो हज़ार सत्रह में, दो हज़ार बाईस में लोगों ने पूर्ण बहुमत दिया हमारी पार्टी को, भगवंत मान जी को, और मैं एमएलए बनना चाहता था, वो एमएलए बना और ये मेरे मैं आपको कहूँ कि मैं समझता हूँ भगवान की बहुत कृपा है मेरे ऊपर कि पंजाब का यंगेस्ट है वो कैबिनेट मिनिस्टर बना।
हम्म जी।
और कैबिनेट मिनिस्टर बनने में भी जो महकमा, जो डिपार्टमेंट मेरे दिल के सबसे करीब था, एजुकेशन, वो मिला और काम कर रहे हैं।
जी जी हम्म तो लोग आपको हरजोत के नाम से बुलाते हैं, harjot singh bains minister साहब, या पाजी बोलते हैं? अब जिनको
Like it is it is Bhupinder ji, जो जैसा कंफर्टेबल महसूस करता है।
जी।
uh, मुझे अपने आप मुझे ही ऐसा लगता है कि अगर कोई मुझे हरजोत बोले तो ज़्यादा अच्छा लगता है। तो जैसे जो कोई भाई, कोई दोस्त, कोई वीरा, कोई भरा, तो इट इज़ ओपन है और मुझे अच्छा लगता है।
जी जी, अच्छा, तेईस साल की उम्र में आप आम आदमी पंजाब के प्रेसिडेंट बने, छब्बीस साल की उम्र में आपने इलेक्शन भी लड़ लिया और बत्तीस में आप कैबिनेट मिनिस्टर हो और एजुकेशन इतना बड़ा जो इम्पोर्टेंट महकमा है वो संभाल रहे हो।
जी। जी।
तो वो बच्चे नहीं होते जो स्टूडेंट मेरिटोरियस होते हैं, एक ही आ, साल में तीन चार क्लासेस निकल जाते हैं, तो क्या आप स्टूडेंट भी वैसे ही रहे शुरू से?
जी। हाँ, I was a bright student, मैं अच्छा पढ़ाई में काफ़ी अच्छा था।
जी जी।
और मुझे ये लगता है, फिर मैं कहूँगा डेस्टिनी जी।
हाँ हाँ।
बहुत छोटे परिवार से आते हैं, मेरे परिवार में कोई कभी सरपंच कभी पंच भी नहीं बना, बहुत छोटे से गांव से उठकर।
हाँ हाँ। अच्छा।
और मुझे लगता है कि एक बात मेरे नेता बोलते हैं अरविंद जी, कि आपकी नीयत साफ होनी चाहिए।
हम्म हम्म। जी।
मैंने हमेशा अपनी नीयत को साफ रखा। आने वाले समय में आप पंजाब में एक बड़ी शिक्षा क्रांति की आपको देखने को मिलेगी।
शुरुआत कैसे हुई? मतलब सबसे पहले आपकी कब मुलाकात हुई अरविंद केजरीवाल जी से और आपको लगा कि यार यही आदमी है, इसके साथ ही चलना है?
मैं आपको <coughs> 2011 में मुझे याद है जब वो मूवमेंट के बाद एक पहला कैंप लगा था दिल्ली में, जिसमें सिर्फ 100-200 लोग थे, तब मेरी मुलाकात अरविंद जी के साथ हुई।
अच्छा।
तो मुझे याद भी याद है और कि हम लाइन में लगते थे अपना खाना खाने के लिए, तो बहुत बार ऐसा होता था कि अरविंद जी मेरे आगे लगे हुए हैं, ठीक है ना, तो उसी लाइन में वो एक साथ कई कई दिन रहना, तो दैट उस और मुझे लगा कि साथ you know कुछ है, जो कमिटमेंट है, जो लॉजिक है, जो क्लैरिटी है, और कुछ है, और कुछ भगवान की उनके ऊपर कृपा भी है, like he has some supernatural powers.
अच्छा। अच्छा। अच्छा।
तभी देखिए, और वो जब कहते हैं हो जाता है। आप जब उनके साथ रहते हो तो आपको ये पता लगता है कि वो दर्द है।
हम्म हम्म।
वो अक्सर में क्या होता है, रियल लाइफ और रियल लाइफ दो अलग चीज़ें हैं। टीवी पर आप कुछ बोलते हो और रियल लाइफ में आप कुछ हो, बट आप जब बंद कमरे में हो तो उनको में दर्द है, लाइक शिक्षा उनके दिल के करीब है, तभी वो कामयाब हैं।
हम्म हम्म हम्म।
स्वास्थ्य उनके दिल के करीब है, उनको पता है। बीइंग एन आईआरएस ऑफिसर के बाद उन्होंने एनजीओ में काम किया और उस झुग्गी झोपड़ी में जाके दर्द देखा है, so he knows the reality.
हम्म हम्म Okay.
और हमारा यही सपना था, हमारे हम जिन आइडल्स को पढ़कर बड़े हुए, भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, जब आप सोचते हो कि यार एक तेईस साल का नौजवान आपके लिए फांसी पर चढ़ गया, क्या सोचा होगा उसने?
सही।
ये सोचा होगा ठीक है मैंने अपनी ज़िंदगी दे दी, अब ये लोग हैं अब इस देश को बनाएंगे, और आप क्या कर रहे हो सत्तर साल के बाद वही स्कैम्स एंड वही।
जी।
तो आज मुझे लगता है जब पंजाब में कोई आदमी जाता है अपने घर से, उसको दवाई मिलती है फ्री में, तो भगत सिंह की रूह को शांति मिलती होगी कि यार ये ठीक है यार।
हम्म
अगर सरकारी स्कूल में शिक्षा अच्छी हो जाए, बिल्डिंग अच्छी हो जाए, तो सुखदेव कहीं ना कहीं बैठकर देखते होंगे कि नहीं यार ये ये हो रहा है, ये चाहिए था।
कुछ हो रहा है।
यानी आप चपड़ासी भी कंप्लेंट कर सकते हो और मंत्री की भी।
हम्म
तो पंजाब में भगवंत मान की सरकार ने चपड़ासी को भी जेल में डाला और मंत्री को भी जेल में डाला है। तो ठीक है ना, तो ये किसी के साथ पक्षपात नहीं।
जी।
और ये जो एम्पावरमेंट लोगों को लगता है हमारी सरकार है यार, तो पैसे मांग कर दिखा, अभी भी करूंगा तेरी कंप्लेंट मान साहब को।
हम्म हम्म। अच्छा। हर माँ चाहती है कि पंजाब में भगत सिंह हो, लेकिन अपने बच्चे को भगत सिंह नहीं बनाना चाहती।
हाँ, पर अपने घर में बिल्कुल बिल्कुल।
तो ऐसा ही कुछ आपके घर में हुआ कि जब आपने बोला होगा अठारह उन्नीस में कि भैया पढ़ाई साइड, मैं पहले अब राजनीति में निकलूंगा, देश बदलूंगा?
एक आज मैं कामयाब हो गया हूँ, I am a success story, तो सबको सुनने में अच्छा लग रहा है, आप भी इंटरव्यू कर रहे हैं, लोग देखेंगे, उनको भी अच्छा लगेगा सुनते।
hmm हम्म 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 हम्म
बट अगर मैं कामयाब ना होता, मैं ये चुनाव भी हार जाता या मुझे टिकट ना मिलती, तो I would have been a failure, ठीक है ना।
हम्म okay
बट उन्होंने इस रिस्क को अपनाया और I have always got the freedom.
हम्म
मुझे मेरे माता पिता ने फ्रीडम दी और आज भी है।
हम्म
कभी ये नहीं पूछा कहाँ जा रहे हो, कब आओगे। मुझे याद है आंदोलन के वक्त मैं दस दस दिन घर, बहुत समय ऐसा था तो मैं दो दो महीने घर नहीं आता था।
हम्म
तो बहुत सारे लोग, करीबी लोग बोलते थे कि आपका बच्चा, और मुझे जब मुझे याद है I was good in studies, तो मेरे स्कूल वाले, मेरे दोस्त वाले मुझे को चलता फिरता आई बोलते थे कि ये ये वो वाली लीग है, ये तो निकल ही जाएगा इसका तो, ठीक है ना, ये लाइक ही स्मार्ट, ये तो निकाल ही देगा।
हम्म अच्छा। <laughs> जी ओके। हाँ हाँ
तो उस जब उनको पता है कि इसके नंबर भी अच्छे आते हैं, ठीक है ना, ये क्लास में टॉप भी करता है, पहले फर्स्ट थ्री पोजीशंस पर रहता है, और ऐसा बच्चा अगर यहाँ जाए तो उनको लगता, बट फिर भी, और ये उनकी ही दुआएं हैं कि आज मैं यहाँ पहुँचा हूँ।
हाँ। अच्छा, आप पंजाब में जब आपने अपना ये स्टिंट शुरू किया यहाँ पे politics में, तो भगवंत मान साहब भी मतलब उस वक्त शुरुआती दौर में थे, पंजाब में सब चीज़ें चल रही थी।
जी जी जी
उस दौरान आपकी क्या बात होती थी भगवंत मान साहब से और आज आपका कैसा रिलेशन है, कैसी बातें होती हैं?
जी। तो आ, मैं पंजाब का प्रेसिडेंट था उस वक्त, तो हमारे कुछ साथी थे कि कुछ साथी होते हैं उनको लगता है कि अच्छा यार ये बड़ा आदमी आ जाएगा तो शायद हमारी पोजीशन ख़त्म हो जाए।
अच्छा। हाँ जी। हाँ हाँ। हाँ हाँ।
बट मुझे याद है कि आ, आ, मैं अड़ा, मान साहब को रिक्वेस्ट की कि आप प्लीज़ आइए, Aam Aadmi Party को आपकी ज़रूरत है, पंजाब को आपकी ज़रूरत है।
हम्म जी। हाँ। सही बात।
और मुझे इस बात की बहुत खुशी होती है कि मान साहब आज भी ये बात याद रखते हैं।
अच्छा।
He is a super emotional man.
जी।
उनके भीतर पंजाब ने या देश ने या दुनिया ने उनका वो वाला हिस्सा देखा है कि वो सबको हंसाते हैं, पर वो शख्स बहुत रोता भी है।
हम्म हम्म। अच्छा।
आ, उनके भीतर जो दर्द है पंजाब के लिए, आ, मुझे याद है अक्सर मुझे शाम में उनका फ़ोन आ जाता था कि अच्छा यार वो लड़के के साथ धक्का हो रहा है, मैं वकील था, तूने हाई कोर्ट में ये देखना है।
हम्म हम्म। जी। जी।
यानी एक एक आदमी के पेन को लेना।
हम्म हम्म।
और आज भी जब जाते हैं किसी स्कूल में, जब कोई माता पिता कहते हैं नहीं आप बदलाव कर रहे हो, हमारा बच्चा अब खुश है, तो उनकी आंखें नम हो जाती हैं।
हम्म हम्म। अच्छा, तो कभी लगता है कि यार politics में जल्दी आने की वजह से जो लाइफ का वो एंजॉयमेंट था कहीं ना कहीं ख़त्म हो गया यार, वो एंजॉय कर लेते वक्त दोस्तों के साथ बैठते घूमते, हम भी चंडीगढ़ एंजॉय करते, तो कहाँ मैं एकदम से इसी फील्ड में आ गया, तो थोड़ा सा अगर उसमें गैप होता तो आप मिस करते होंगे वो मोमेंट।
नहीं, ऐसा आपके प्रश्न को मैंने बहुत डीपली सोचा, ठीक है ना, डीपली एनालाइज किया, खुद सोचा।
<laughs> जी।
मुझे नहीं लगता कि ऐसा मुझे महसूस होता है। रादर जो एक्सपीरियंसेस मेरे पास हैं वो बाकियों के पास नहीं हैं।
हाँ हाँ। हम्म हम्म। हम्म
सो वंडरफुल एक्सपीरियंसेस बहुत अच्छे अच्छे लोगों के साथ, आ, जिनके साथ बाकियों के शायद सपने होंगे कि इनसे साथ बात कर सके, इनके साथ मिल, इनके साथ मुलाकात हो सके, उन लोगों के साथ काम किया, उन लोगों के साथ दोस्ती की है।
हम्म हम्म। हाँ हाँ। जी। हम्म।
और जब और दूसरी बात यह है कि आप अपने काम को अगर एंजॉय करने लग जाएं तब आपको ऐसा फील नहीं होता।
बिल्कुल। हम्म।
तो I enjoyed this thing.
ji. जो दोस्त हैं अब वो किस तरह से देखता है? पहले भी जो मजाक चलता होगा उनके साथ वैसा ही अभी भी वो रिश्ता है, या कहीं ना कहीं वो ये सोचता है कि नहीं यार अब तो बड़ा आदमी हो गया, अब मजाक नहीं करना?
नहीं, आ, आ, मैं इस बात को कोशिश करने रखता हूँ। और मुझे, मैं लाइक आदमी अपनी तारीफ करे तो अच्छा नहीं लगता, पर एक चीज़ के ऊपर मैं अपनी तारीफ करना चाहूँगा।
जी। हाँ हाँ।
मुझे खुद को भी अभी भी महसूस नहीं होता कि मैं मंत्री बन गया हूँ। एरोगेंस में नहीं फंसना, उसमें नहीं फंसना, नेचुरली।
हम्म हम्म।
तो जब मैं देखता हूँ कई दोस्त आकर मुझे ऐसे बिलीव कर, मैं कि भाई वही इंसान हूँ, why are behaving different?
नेचुरली है। ठीक।
तो वो बिहेव डिफरेंट करते हैं, मैं नहीं करता।
हाँ। हाँ हाँ हाँ।
उनको लगता है यार अच्छा मंत्री, मैं क्या यार क्या हो गया भाई।
हरजोत बैंस को गुस्सा आता है? मतलब कभी कभार तो ऐसा हो ही जाता है कि यंग ब्लड है, सब चीज़ें होती हैं, तो कभी गुस्से में गाली भी निकल जाती होगी, तो कुछ ऐसा कोई इंसिडेंट कैसे आप खुद को?
अक्सर अक्सर <coughs> कोशिश कोशिश करते हैं गाली ना निकले, पर गाली पंजाब में तो अक्सर मुझे याद है, एक बारी स्कूल का किस्सा बताता हूँ, तो एक बारी स्कूल में मुझसे गाली निकल गई, तो कंप्लेंट प्रिंसिपल तक पहुंच गई, है ना जी, अच्छा।
हाँ, हाँ। <laughs> ठीक। अच्छा। हाँ जी।
और मैं I was a good student, तो उनको भी लगता है जब स्कूल वालों को प्रिंसिपल, यार ये अच्छा बच्चा जब बुरा काम करे तो इसके ऊपर ज़्यादा फोकस करो, इसको ज़्यादा डांटो, इसको ज़्यादा मारो, है ना, ये कहीं बिगड़ना नहीं चाहिए।
hmm. सही बात। जी।
तो बिल्कुल ठीक था।
सही बात।
तो मैंने और बात, मैं वकील तो बना बाद में, तो मुझे पता है मुझे लॉयर ही बनना है, तो मेरा लॉजिक बहुत अच्छा था।
हम्म जी जी।
तो मुझसे पूछा, तो मैंने कहा जी गा, गाली कहने के लिए हमारे हमारे कल्चर का हिस्सा है, <laughs> तो ये हमारे कल्चर का।
हम्म
तो मेरी जी याद है मेरी प्रिंसिपल बहुत हंसी और उन्होंने मुझे कहा ठीक है इसको छोड़ दिया।
जी। बढ़िया।
पर कोशिश करते हैं आज आप पब्लिक लाइफ में हैं, कोई छोटा है कोई बड़ा है, कोई काम में कोई भी है, आपको हर इंसान को इज्जत करने की कोशिश करते हैं कि गाली ना निकले कभी ऐसा, और कोई भी अकेली गाली नहीं, कोई भी मिस टंग, कोई भी लूज टंग ना हो।
हाँ हाँ। जी जी।
पर हाँ गुस्सा आता है, गुस्सा तब आता है जब आपको लगता है कि सरकार इतना रिसोर्स दे रही है, इतने रिसोर्सेज दे रहे हैं और फिर भी काम नहीं होता।
हम्म। नहीं हो पा रहा।
खुद पर भी आता है गुस्सा कभी कभी जब आपको लगता है आपका दिन फ्रूटफुल नहीं था, और कभी कभी आपको अपने स्टाफ पर, अपने ऑफिसर्स पर गुस्सा आता है, वो निकलता है और निकलना भी चाहिए, ठीक है जी।
हम्म हम्म। जी जी। हम्म हम्म। ठीक बात।
वी आर ह्यूमंस, हम सुपर ह्यूमन नहीं हैं, हम भगवान नहीं हैं, तो जितने भी एक इंसान में ऑर्गन होते हैं वो हम में भी हैं, बट ये है कि आपको उनको मॉनिटर कर कर देखना है कि कोई भी ऑर्गन बढ़ ना जाए और उसमें करना है।
जी। सही बात। जी। Aam Aadmi Party के सबसे मजाकिया लीडर्स और Aam Aadmi Party के सबसे ज़्यादा फूडी लीडर्स कौन कौन से हैं पंजाब के?
हम्म। मुझे लगता है सबसे मजाकिया तो भगवंत मान जी ही होंगे।
जी।
आ, वो बहुत करते हैं और हमारे बहुत सारे विधायक, बहुत सारे हमारे पटियाला के जो विधायक हैं, आ, आप उनके साथ बैठिए तो आपको लगता है कि यार अच्छा, पाँच छः जितने भी विधायक हैं, कुलवंत बाजीगर जी, पठान माजरा साहब, चेतन जौड़ माजरा जी हमारे मिनिस्टर साहब, ये सब बहुत लाइट है।
अच्छा। हम्म हम्म। जी। हम्म। जी।
ऐसे बहुत सारे हमारे डिप्टी स्पीकर जय किशन रूडी जी, वो बहुत मजाक, स्पीकर साहब बहुत मजाकिया हैं।
हम्म हम्म। अच्छा।
<clears throat> फूडी तो सब है, फूडी तो मैं भी हूँ जी, फूडी तो सब है, मुझे लगता है फूडी में तो मैं अपना नाम ही रखूँगा।
<laughs>
और भी हाँ, पंजाब सभी फूडी हैं, पर अच्छा एक अच्छा परिवार जैसा माहौल है हमारे सब अब कलीग्स में, आ, हमारे एमएलए साहिबों में, और अच्छा लाइट मजाक भी चलता है रहता है।
मतलब पूरा पंजाबी फूडी है। <laughs> जी जी। बिल्कुल। जी जी जी।
कुलदीप धालीवाल जी बहुत मजाक करते हैं, तो सभी।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। तो फूड की बात चल रही थी तो थोड़ा बहुत बातचीत करते हमें भी भूख लगी चुकी है और हमें सर ने बुलाया था ब्रेकफास्ट के लिए, तो थोड़ी सी बातचीत तो हो गई, अब थोड़ा बहुत खाना खाएंगे जो इनको पसंद है और साथ ही जानेंगे कि इनको खाने में क्या-क्या पसंद है और बाकी बातचीत वहीं होगी।
बिल्कुल जी, आइए let's have a ब्रेकफास्ट.
तो लीजिए खाना आ चुका है और पंजाब की सबसे बढ़िया चीज़ होती है छोले भटूरे, और ये हर पंजाबी की वैसे फेवरेट डिश होती है। आपकी भी यही है?
ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ ਪੰਜਾਬੀ ਮੈਨੂੰ ਮੈਂ ਬੜਾ ਫੂਡੀ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ, ਜਾਂ ਮੈਂ ਵੈਜੀਟੇਰੀਅਨ ਵੈਸੇ, ਬਟ ਬਹੁਤ ਫੂਡੀ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ, ਤੇ ਘਰ ਦਾ ਖਾਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਪਨੀਰ ਦੀ ਸਬਜ਼ੀ, ਸਾਗ, ਮੱਕੀ ਦੀ ਰੋਟੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਪੀਜ਼ਾ ਬਰਗਰ ਵੀ ਖੂਬ ਖਾਈਦਾ ਜੀ, and by choice, Yes, ਕਿ ਮੈਂ ਮੈਂ ਆਈ ਐਮ ਐਨੀਮਲ ਲਵਰ।
<laughs> वैसे तो ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ पसंद है? अच्छा, हाँ हाँ। जी जी। अच्छा। ओके। हाँ हाँ। जी। प्योर वेजिटेरियन हो आप? Okay okay, by choice. <laughs> नहीं तो पंजाबियों के लिए कहते हैं ना, मैं जैसे दिल्ली में रहता हूँ, मैं भी वेजिटेरियन हूँ।
ਹਾਂ, ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਉਹਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਆ ਕੋਈ ਪੰਜਾਬੀ, ਮੈਂ ਵੀ ਕਿਤੇ ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਅੱਛਾ ਉਹ ਬਟਰ ਚਿਕਨ ਹੀ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ।
हाँ हाँ।
ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਵਾਰ ਇੱਦਾਂ ਹੋਇਆ ਕਿ ਆਊਟ ਆਫ ਸਟੇਟ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕਿਤੇ ਜਾਂਦਾ ਕਿਸੇ ਲੰਚ ਜਾਂ ਡਿਨਰ ਤੇ, ਤੇ ਉੱਥੇ ਸਾਰੀ ਨਾਨ ਵੈਜ ਡਿਸ਼ਿਜ਼ ਹੁੰਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਫਿਰ ਉਹ ਖੜੇ ਪੈਰ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਦਾਲ ਵਗੈਰਾ ਦਾ ਬੰਦੋਬਸਤ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ।
<laughs> जी जी जी। की वेजिटेरियन वेज। <laughs> मैं अब जैसे जहाँ रहता हूँ ना जी, पंजाबी जी।
It is very shocking for them, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹੈਰਾਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅੱਛਾ ਪੰਜਾਬੀ ਹੋ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਨਾਨ ਵੈਜ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੇ।
<laughs> सेम here with me. यही चाहते होंगे आपकी हर पंजाबी ऐसे ही बढ़िया खाना खाए, तो उसके पीछे एजुकेशन का एक बहुत बड़ा रोल होता है।
ਬਿਲਕੁਲ
तो उस रोल को आप कैसे देखते हो कि यहाँ मतलब प्रॉस्पेरिटी के लिए एजुकेशन कैसे ज़रूरी है?
मुझे ऐसा लगता है कि पंजाब की हर समस्या का हल एजुकेशन में है।
हम्म, हम्म। जी।
कोई भी प्रॉब्लम ले लिए, करप्शन ले लीजिए, अनएम्प्लॉयमेंट ले, एनी प्रॉब्लम, अगर हम अपने बच्चों को ठीक कर देंगे तो पंजाब अपने ऑटोमेटिकली ऑटो मोड पर ही ठीक हो जाएगा दस साल बाद।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
अगर आप जाके स्कूलों में पूछे तो बहुत कम बच्चे हैं जिनको पता है कि उन्होंने क्या बनना है, दस परसेंट, बाकी सब विदाउट विजन बैठे हैं, उनको सिंपल है आइल्स करांगे तो बाहर जावांगे, सिंपल।
जी। अच्छा।
सो ये जो है, और मुझे इस बात की तकलीफ नहीं है वो बाहर जाना चाहते हैं, ठीक है आप जाइए, पर आपको पता होना चाहिए कि आप विदेश में कौन सी कंट्री में कौन से इंस्टीट्यूट में कौन सी कोर्स करने जा रहे हैं, कि आप क्या, अच्छा जी मैं जर्नलिस्ट बनना चाहता हूँ, मैं विदेश की इस यूनिवर्सिटी से यहाँ ये करना चाहता हूँ, नो।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। हम्म, सही बात।
तो वो उन्होंने अपना भविष्य ट्रैवल एजेंटों पर छोड़ रखा है।
हम्म।
वो बता देते हैं भाई नहीं तुम तो ये ले लो, होटल मैनेजमेंट ले लो, उनका इंटरेस्ट भी ना हो तो वो ले लेते हैं या कुछ और।
हम्म। सही। हम्म, हम्म।
तो दिस इज दिस, इसको ठीक करना है हमें, पंजाब के एजुकेशन सिस्टम को बदलना है। हर बच्चा इतना समर्थ हो कि उसे पता हो, उसको सपने देखने को एम्पावर करना है और उसके साथ उसको वो माहौल देना है, टीचर्स देने हैं, स्कूल देना, बिल्डिंग देनी है, किताबें देनी हैं, sports फैसिलिटीज़ देनी है।
जी। हम्म, हम्म।
तो एक बहुत बड़ा टास्क है, वी आर कमिटेड. और इसमें हमने सबसे जो अच्छा काम किया, एक सौ सत्रह स्कूल ऑफ एमिनेंस, ये पूरे पंजाब में स्प्रेड ओवर होंगे।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
जियोग्राफिकली हर बीस बीस किलोमीटर के जो अच्छे बच्चे हैं, अच्छे में जो पढ़ाई में बहुत शानदार हैं, पर क्योंकि सिर्फ सरकारी स्कूल में पढ़ते थे इसलिए रह जाते थे, उनको इन स्कूलों में डालेंगे और उनसे पूछेंगे आठवीं में, सिर्फ आठ नौवीं कक्षा में एडमिशन होगा या ग्यारहवीं में होगा, तो उनसे पूछेंगे आप क्या बनना चाहते हो।
जी। हम्म, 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 हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म।
अगर वो बोले, बच्ची बोलेगी कि मुझे डॉक्टर बनना है, तो right from class ninth,
हम्म, हम्म। हम्म। beginning. हम्म।
नौवीं कक्षा से हम उस बच्ची को डॉक्टरेट की पढ़ाई कराएंगे, एक्स्ट्रा कोचिंग भी देंगे, उसका माइंडसेट ऐसा करेंगे जब वो बारहवीं से वहाँ से पास हो तो वो प्राइवेट स्कूल से भी अच्छा परफॉर्म कर सके।
ओके। ओके।
ऐसे ही कोई, जी बस रख दीजिए, ऐसे ही कोई बोले कि मुझे वकील बनना है, मुझे एनडीए में जाना है, मुझे यूपीएससी में जाना है, तो नौवीं कक्षा से हम उसको तैयार करेंगे, पढ़ाई के साथ साथ एक्स्ट्रा कोचिंग।
तो कोई बात नहीं, रख दीजिए बस, ठीक, thank you. हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो ये schools of eminence will be game changer for Punjab.
जो एजुकेशन पॉलिसी है, इस एजुकेशन पॉलिसी के पीछे का एसेंस क्या है?
जी
मतलब कैसे आप सोचते हैं कि मैं पंजाब को बदल दूंगा?
मुझे वो माता पिता जो फाइनेंशियली समर्थ नहीं, जिनके पास रिसोर्सेज नहीं हैं, उनके बच्चे सरकारी स्कूलों में जाते हैं, जिनके पास है उनके बच्चे नेचुरली प्राइवेट में जाते हैं।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
मुझे इस बात को बदलना है।
प्राइवेट में जाते। जी।
सिर्फ दिल्ली एक ऐसी स्टेट है जहां माता पिता अपने बच्चों को खुशी के साथ, मजबूरी में नहीं, by choice, they have the choice, वो प्राइवेट में भी भेज सकते हैं और सरकार, पर फिर भी वो सरकारी में भेजते हैं।
हम्म, हम्म। जी। ji. hmm, hmm. सरकार
तो मुझे इस चीज़ को बदलना है। मुझे पंजाब में भी ऐसे स्कूल देने हैं जहाँ माता पिता अपने बच्चों को मजबूरी से नहीं खुशी से भेजें, और उस स्कूल में पढ़ते हुए बच्चों के मन में कहीं भी ऐसा you know inferiority complex ना हो, हीन भावना ना हो कि हम स्कूल में पढ़ते और प्राइवेट वाला मेरा दोस्त केवल उसके माता पिता के पास ज़्यादा पैसे हैं, वो कितने अच्छे स्कूल।
खुशी से भेज।
मेरे बच्चों में कॉन्फिडेंस है कि हमारा स्कूल सबसे बेस्ट है। तो मैं तो अक्सर मुझसे लोग पूछते हैं जी एम एल ओ के बच्चे क्यों नहीं पढ़ते सरकारी स्कूलों में, लीडरों पॉलिटिशियंस के बच्चे नहीं।
हम्म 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 जी। हम्म हम्म
तो मैं ये कहता हूँ कि आपका सवाल गलत है।
अच्छा।
आप ये बताओ कि कोई ऐसा सरकारी स्कूल बताओ जो प्राइवेट के बराबर हो या उससे अच्छा हो, वो नहीं है।
अच्छा। हम्म
जिस दिन सरकारी स्कूल प्राइवेट से अच्छे हो गए तो पॉलिटिशियंस को मुफ्तखोरी पसंद बहुत है, वो तो टोल के पैसे भी नहीं देते, वो तो ऑटोमेटिकली अपने बच्चों को वहाँ भेजेंगे।
हम्म। <laughs> जी। ओके।
सो हमें ऐसे स्कूल बनाने हैं जो प्राइवेट से अच्छे हों, फिर पॉलिटिशियंस ब्यूरोक्रेट सब अपने बच्चे वहाँ डालेंगे।
जी।
तो वही सपना है कि एक ही कक्षा में एक ही डेस्क पर एक डीसी का बेटा और उसी बेंच पर एक रिक्शे वाले का बेटा साथ बैठकर पढ़े।
बिल्कुल। हम्म पिछले सत्तर साल में ऐसा नहीं है कि सरकारों ने कुछ किया नहीं होगा एजुकेशन सिस्टम में पंजाब में, तो तब भी हम स्मार्ट क्लासेस के बारे में सुनते थे, स्मार्ट स्कूल्स के बारे में सुनते आ रहे हैं कि कोई ना कोई इनिशिएटिव चल ही रहा था, है ना जी?
जी। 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 हम्म।
लेकिन अब ऐसा क्या चेंज होगा कि जो पिछली सरकारें नहीं कर पाई और वो क्यों नहीं कर पाई?
मैंने ये बात विधानसभा में बोली कि पंजाब के ऊपर आज तीन लाख करोड़ का कर्ज है।
हम्म हम्म
तीन लाख करोड़ का कर्ज हो है, इस बात की दुख नहीं है।
हम्म जी।
तकलीफ इस बात की तीन लाख का कर्ज हो, करोड़ का कर्ज होने के बावजूद हमारे पास स्कूल नहीं है।
हम्म हम्म
फॉरगेट अबाउट, आप बीस हजार स्कूलों को भूल जाओ, तेईस जिले हैं पंजाब में, तेईस ऐसे स्कूल बता दो जो बहुत शानदार हों, जो उस जिले के किसी प्राइवेट स्कूल के बराबर हो, नहीं है।
हम्म बिल्कुल। हम्म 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 हम्म
अस्पताल नहीं है, ठीक है जी, तो पैसा गया कहाँ?
जी, ओके।
अब आप मुझसे पूछिए, एक सौ सत्रह स्कूल ऑफ एमिनेंस बना रहे हैं, अठारह सौ नए क्लासरूम इस वक्त अंडर कंस्ट्रक्शन है।
जी। हम्म हम्म
आप, मैं आपको लिस्ट दे दूंगा और आप मेरे साथ चलिए, आप आपके उसमें से कहीं भी चले वहाँ काम हो रहा होगा।
बढ़िया।
तीन सौ पैंसठ स्कूल ऐसे हैं जो बिल्कुल तोड़कर नए बन रहे हैं, वो भी आपको लिस्ट दे दूंगा, आप जिस पर हाथ रखेंगे बिल्कुल वहाँ चलेंगे और वहाँ काम हो रहा होगा।
हम्म हम्म हम्म
तो ये ऐसे ही हमें एकेडमिक क्वालिफिकेशन को बड़ा करना है।
जी।
अगर कोई मेरा बच्चा पाँचवीं क्लास में पढ़ता है तो जो एक बच्चे के पाँचवीं क्लास का मिनिमम स्टैंडर्ड है, मैं मैक्सिमम की बात नहीं कर रहा, मिनिमम कि उसको सिंपल रीडिंग आती हो इंग्लिश पंजाबी हिंदी में, उसको सिंपल मैथ्स आता हो, अलजेब्रा आता हो, मल्टीप्लाई डिवाइड, वो चाहिए।
हम्म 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 हम्म। इसके अलावा भी हमारे बहुत से सवाल रहेंगे। नाश्ता हमारा हो गया है और बहुत शानदार नाश्ता था, उसके लिए बहुत thank you sir आपका।
आप
बाकी चीज़ें मुझे लगता है we can have a coffee and walk and then we can talk.
ji डेफिनेटली।
चलिए आइए।
तो मेरा आप सवाल बात कर रहे थे स्कूल ऑफ एमिनेंस को लेकर।
जी
अब 117 स्कूलों पे तो बात हो रही है, लेकिन जो पंजाब के बाकी बीस हज़ार स्कूल हैं और उनके बारे में फिर क्या आपका विजन है?
जी। एक सौ सतारह स्कूल हमारा एक सपना है जहाँ हमारे बेस्ट बच्चे पढ़ेंगे, वहाँ से प्रोफेशनल।
हम्म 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 हम्म
पर इसका मतलब ये नहीं कि बाकी स्कूलों को इग्नोर किया जा रहा है।
हम्म
जैसे मैं बता रहा हूँ, अठारह सौ नए क्लासरूम, तीन सौ पैंसठ स्कूल में बिल्कुल काम चल रहा है।
जी हम्म हम्म बिल्कुल।
पैंतीस सौ स्कूल ऐसे हैं जहाँ मेरा कुछ ना कुछ डेवलपमेंट वर्क्स चल रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
हर बारह हज़ार स्कूल प्राइमरी स्कूलों में मैं अपने टीचर्स को टैबलेट भेज रहा हूँ, इंटरेक्टिव पैनल्स भेज रहा हूँ।
हम्म हम्म, जी
तो डेवलपमेंट है, फोकस है।
जी
फोकस यही है कि अल्टीमेटली मुझे पंजाब के कोई गांव जिसमें सिर्फ चार बच्चे भी पढ़ते हैं उस स्कूल को भी ठीक करना है।
हम्म हम्म जी हम्म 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 जी
पर आपकी प्रायोरिटीज़ होती है, तो प्रायोरिटीज़ अपनी सेट कर दी हैं। और जैसे प्रायोरिटी ये सेट है कि एक साल के भीतर, लंबा सामान नहीं ले रहे, एक साल के भीतर मेरे साढ़े उन्नीस हज़ार स्कूलों को, बीस हज़ार स्कूलों का एक मिनिमम स्टैंडर्ड मैच करना है।
हम्म हम्म जी जी
मिनिमम स्टैंडर्ड में क्या कि हर स्कूल में चार दीवारी हो, प्रॉपर बाउंड्री वॉल हो, हर स्कूल में साफ सुथरे वॉशरूम्स हों, लड़के के लिए लड़कियों के लिए, हर स्कूल में फर्नीचर हो।
हम्म हम्म हाँ जी हम्म जी
कोई भी बच्चा, आज भी बच्चे हमारे नीचे बैठते हैं, कोई भी बच्चा इंश्योर करे कि एक भी बच्चा पंजाब में नीचे नहीं बैठा होगा।
जी हम्म हम्म
तो ये जैसे बेसिक क्राइटेरिया। उसके बाद ख़त्म करेंगे और उसके बाद हम कहेंगे कि ठीक है, अब पंजाब के बीस हज़ार स्कूलों को हम इस स्टैंडर्ड पर ले आए।
ये जो टाट कल्चर है उसको आप खत्म करना। हाँ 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 हम्म हम्म जी कि 36 ऐसे प्रिंसिपल्स आपकी तरफ से सिंगापुर भेजे गए हैं 4 फरवरी को।
अब नेक्स्ट स्टैंडर्ड ये है, अब नेक्स्ट स्टैंडर्ड ये है। जी,
सोच क्या है कि क्या
अगर आपको आप दुनिया में कोई भी अच्छा देश उठाकर देखें जिसने शिक्षा में क्रांति लाई हो, तो उसमें सबसे जो इंटेग्रल पार्ट है, आप स्कूल की बिल्डिंगें सुधारते रोज, एजुकेशन में सबसे इंपॉर्टेंट वेपन क्या है, वो टीचर्स हैं।
हम्म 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 हम्म, जी टीचर्स
ठीक है ना। आप अच्छा स्कूल बना दो, बुरा बना दो, पर जब तक आपके आपको विद्या कौन देगा, वो शिक्षक देगा, वो टीचर देगा।
हम्म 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 जी
सो टीचर ट्रेनिंग, ठीक है ना जी, वो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है।
हम्म हम्म
दुनिया ग्लोबल विलेज बन चुकी है, बहुत एडवांसमेंट हो चुकी है, और अभी हम वही टाटा वाले स्कूलों पर बैठे। तो हमें लगा कि एक जगह जहां हमें बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है, जहां बहुत फोकस, वो टीचर ट्रेनिंग है।
हम्म जी
तो उसी से ये आइडिया निकल कर आया और उसी के तहत हमने अपने प्रिंसिपल्स को सिंगापुर भेजा।
जी हम्म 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 हम्म
सिंगापुर क्यों भेजा? सिंगापुर एजुकेशन में दुनिया में अपना नाम रखता है।
जी
जिस इंस्टीट्यूट में भेजा वो प्रिंसिपल्स एकेडमी है।
जी
तो हमारे प्रिंसिपल्स प्रिंसिपल्स एकेडमी, जहाँ पूरे दुनिया के बेस्ट प्रिंसिपल्स आकर ट्रेनिंग लेकर जाते हैं, वहाँ से ट्रेनिंग लेकर आएंगे।
जी
इससे क्या लोगों को लगेगा, अब वो छत्तीस जो हैं वो पंजाब के अलग अलग क्षेत्र से आते हैं, उनको लगेगा, वो बता रहे थे मुझे कि अब हमारा स्कूल कहलाता है कि ये सिंगापुर ट्रेनिंग वाला प्रिंसिपल वाला स्कूल है।
हम्म हम्म, जी हम्म हम्म। जब आप इतना कुछ कर रहे हैं, आप स्मार्ट क्लासेस बना रहे हैं, आप स्कूल ऑफ एमिनेंस बना रहे हैं, तो वो बिना पैसे के तो बनेगा नहीं।
जी जी
तो सबसे बड़ी चीज़ आती है फंड्स की, तो उसको लेकर आप किस तरह से मतलब चीज़ें चैनलाइज कर पा रहे हैं?
जी। एक तो एक तो ये मुझे लगता है कि हमें आपको ये देखना होता है कि आपको अपने रिसोर्सेज बेस्ट जगह लगाने हैं।
हाँ जी। जी
तो पहले क्या होता था, पैसा तो पहले भी था, या तो वो अनयूज चला जाता था या वो करप्शन में भी, ठीक है, अपने चहेतों को टेंडर देने में।
हम्म हम्म जी। हम्म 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 हम्म।
तो अब क्या वो हम सबने काट दिया।
ओके।
तो इवन अ सिंगल पेनी, एक एक रुपए को हम इसी में यूज़ कर रहे हैं। सेकंड, क्योंकि हमारी सरकार के लिए शिक्षा और स्वास्थ्य बहुत अहम है, तो चाहे शिक्षा पर बजट आए चाहे स्वास्थ्य पर आए, तो उसको कभी भी हमारे मुख्यमंत्री साहब ना नहीं बोलते।
बहुत अहम है। हम्म हम्म हम्म। अच्छा, तो अब आप मुख्यमंत्री साहब पे आई हैं तो दो चीज़ें मुझे पूछनी है। एक तो सेंटर को लेकर कि अभी बजट आया था, तो बजट में कुछ एजुकेशन के लिए मिला आपको सेंटर से कि नहीं मिला?
जी। नहीं नहीं जी, बिल्कुल ही। और आप ये सोचिए बजट क्यों मिलेगा, क्यों?
हाँ हाँ।
जब देश के यूनियन Education Minister ये बोलते हैं, वो एजुकेशन को एक इंडस्ट्री देखते हैं, तो वो क्यों बजट में देंगे?
हम्म हम्म। हम्म हम्म। अट्ठाईस लाख जो बच्चे हैं, जो स्कूली बच्चे हैं पंजाब के, उनके उनको हरजोत बैंस क्या कहना चाहिए?
जी। जी, मैं ये कहना चाहूँगा कि बच्चों, ये सरकार आपकी सरकार है, आपके माता पिता ने हमें मौका दिया है, हम पर विश्वास कर कर के हम आपका स्कूल बेटर कर सकते हैं, हम आपका फ्यूचर बेटर कर सकते हैं और हम इस काम में लगे हुए हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। ठीक।
हाँ, मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर बच्चे मैसेज करते हैं कि वो वाला टीचर ही सही तरीके से नहीं पढ़ाता, तो उनको पहली बार लगा होगा कि कनेक्ट है, कि Education Minister के साथ कनेक्ट है जी, वो वाले हमारे स्कूल में ये बाथरूम में दिक्कत है।
अच्छा। <laughs> हाँ, सही बात है। जी जी।
ऐसे भी आते हैं जी, डेट शीट में और दिन बढ़ा दो जी, छुट्टी कर दो जी, स्कूल में छुट्टी कर दो।
<laughs> अच्छा, ऐसे कौन कौन सी फनी रिक्वेस्ट रहती है आपको?
तो बहुत सारे बहुत सारे ऐसे लगते हैं, जैसे अभी पिछले सर बहुत सर्दी पड़ी तो हमने छुट्टियां एक्सटेंड कर दी थी, तो उसके बाद बहुत सारे बच्चों ने पूरा कर कर और सैकड़ों की तादाद में मुझे मैसेज है कि जी और बढ़ा दो छुट्टियाँ, डेट शीट में दो दिन और दे दो जी, इस पेपर में दो दिन कम।
हाँ जी। जी जी।
तो उनको ऐसा मुझे नहीं लगता पहले कभी हुआ होगा उनको।
<laughs> मतलब ऐसे मैसेजेस आते हैं कि रजाई से निकल नहीं सकते जी अभी हम, सुबह के टाइम है, अभी आप छुट्टियां बढ़ा दो।
ते हाँ बिल्कुल बिल, बिल्कुल बिल्कुल।
पाँच साल बाद आप पंजाब की एजुकेशन सिस्टम को कहाँ देखते हैं?
अब मैं फिर भूपिंदर जी वही बात करूंगा कि अगर मुझे ऐसा लगता है कि हमें आ, मुझे पंजाब के माता पिता को इतना ये विश्वास दिलाना है, इस मुझे पंजाब के स्कूल इस लायक बनाने हैं कि पंजाब के माता पिता अपने शौक़ से, अपनी मर्ज़ी से, अपनी इच्छा से बच्चे अपने सरकारी स्कूलों में डालें और मेरे सरकारी स्कूलों में बच्चे जो पढ़ते हैं उनमें कॉन्फिडेंस हो कि हमारा स्कूल सबसे बेस्ट है।
हम्म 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 हम्म। लेकिन हरजोत जी, हमारा एक बड़ा ना अतरंगी सेक्शन भी है, उसमें हम बात करते हैं कि most googled question about that personality, like most googled questions about you.
जी। अच्छा जी।
तो कभी आपने खुद को वैसे गूगल किया कभी आपने?
जी। नहीं, मैंने खुद को नहीं किया, बट
<laughs> कभी तो मन होता होगा ना कि आप जाते होंगे कि जी जी जी।
नहीं तो कभी कोई न्यूज़ सेक्शन देखना हो तो उसी रिगार्डिंग, बट एज सच नहीं।
जब हम हरजोत बैंस टाइप करते हैं तो सबसे पहले निकल के आता है हरजोत बैंस वाइफ।
अच्छा जी, तो अभी तो मेरी शादी नहीं हुई।
<laughs> तो आप उसके बारे में बताएं थोड़ा कि कब शादी करने वाले हैं।
नहीं नहीं,
अब तो बुआ, फूफा, ताए, चाचे सब पीछे पड़ गए होंगे कि भैया शादी कर लो, अब तो जहाँ पहुंचना था पहुंच गए।
तो मेरे से आ, एक इंटरव्यू में मेरे से किसी जर्नलिस्ट ने पूछा कि जब आपके लाइक आपके बच्चे, क्या आप अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में पढ़ा पाए पढ़ाओगे?
हाँ जी। जी।
मैंने कहा बिल्कुल पढ़ाऊंगा। तो उसके बाद मेरे माता जी मेरे पीछे बहुत पड़ गए हैं।
हाँ हाँ।
मुझे ऐसा लगता है कि you are waiting for the right person, जब आएगा तब करेंगे।
<clears throat> अच्छा, Harjot Bains contact number, ये भी सबसे ज़्यादा सर्च होता है आपके बारे में।
पर ऐसा चाहे मैं single. तो मेरा तो मेरा तो बहुत सारा, और फिर उसमें अगर मैं अभी भी बताता हूँ उसमें यही नाराज़गी रहेगी कि फ़ोन नहीं उठाते, पर मैं आपको बताता हूँ मैं खुद अपने फ़ोन उठाता हूँ जब भी पॉसिबल हो।
<laughs> जी। हम्म, हम्म।
और इतनी वियर्ड कॉल्स आती हैं उस पर कभी कभी, लाइक बच्चे सीधा फ़ोन कर कर पूछ लेते हैं, और टीचर्स सीधा कनेक्ट कर लेते हैं, तो वो उनको यकीन ही नहीं होता जब अच्छा जी मैं बोलता हूँ हरजोत, वो कहते हैं आप सीधा कैसे बोल सकते हो।
हाँ, हाँ। <laughs> अच्छा, एक चीज़ सर और सबसे ज़्यादा सर्च होती है आपके बारे में, हरजोत बैंस फ्रेंड्स, आपके दोस्त कौन है?
जी
लोग जानना चाहते हैं कि हरजोत बैंस के फ्रेंड सर्कल में कौन कौन है।
मेरे हर तरीके के दोस्त के दोस्त
कुछ ऐसे दोस्त भी हैं जो गाली देके भी बात करते हैं आज भी कि यार फोन नहीं चक रहा।
कर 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 लेते हैं जी, कर हाँ कर लेते हैं, कर लेते हैं। और, और ठीक है, ये अच्छा लगता है कि उनके पास ये राइट है।
एक चीज और सर्च होती है वो है Harjot Bains favourite movie.
Favourite movie <coughs> मुझे बहुत सारे, मुझे मूवीज़ देखना बहुत अच्छा लगता है।
हाँ, हाँ।
<coughs> रिसेंटली मुझे एक मूवी बहुत अच्छी लगी जो मैंने कम से कम दो तीन बारी, बहुत सारी मूवीज़ अच्छी हैं जी, Sholay is a masterpiece, हॉलीवुड में बहुत सारी अच्छी मूवीज़ हैं, बॉलीवुड में बहुत सारी, गुरु मुझे बहुत अच्छी लगती है, थ्री इडियट्स बहुत अच्छी लगती है।
हम्म, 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 ji बिल्कुल। हम्म, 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 ओके जी,
<coughs> बट रिसेंटली मुझे एक मूवी दसवीं, because वो कनेक्ट करती है एजुकेशन पर, तो वो मुझे बहुत अच्छी लगी।
ओके, एजुकेशन से। फेवरेट मेल को स्टार तो मैं समझ आ गया आपका अभिषेक बच्चन है, लेकिन फीमेल स्टार कौन है?
<coughs> हाँ बहुत बहुत यानी सब अच्छे हैं।
<laughs>
I am very fond of Alia Bhatt, मुझे उनकी एक्टिंग काफ़ी अच्छी लगती है, और भी बहुत सारे अच्छे स्टार्स हैं, बट आलिया भट्ट is my.
okay. हम्म, कोई एक हीरोइन जिस पे हरजोत बैंस का क्रश है कि यार ये अच्छी है यार।
ऐसा कुछ नहीं है जी, ऐसा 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 कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है जी।
<laughs>
एज मुझे लगता है जब आप एज अ एक्टर्स होते हैं तब आप उनको देखते हैं तो it's not a crush type, but ठीक है, आप उनकी एक्टिंग और उनकी जो, तो Alia Bhatt I I like her, yes I like.
जी जी, मतलब आप फैन हैं उनकी एक्टिंग के, एक तरह से आप ये कह रहे हैं। Most expensive thing Harjot Bains owns.
<coughs> iPhone.
<laughs> ये ये सबसे कॉमन आंसर है। इसके अलावा कुछ ऐसा बताइए जो लोगों को नहीं पता।
मुझे लगता है जी, अ, मैं बहुत सिंपल सा आदमी हूँ जी, मुझे लग्जरी में बहुत ज़्यादा, ये सिर्फ not TV के लिए स्टेटमेंट नहीं दे रहा आपके इंटरव्यू के लिए, बट मुझे लग्जरी में बहुत ज़्यादा शौक नहीं है।
जी। हाँ, हाँ। हम्म, हम्म, Okay, next question is Harjot Bains salary.
मेरी सैलरी जी एक लाख आठ सौ रुपये है।
क्या बात है, मतलब ये ये आप बता रहे हैं पूरी दुनिया क्योंकि आप यही कमा रहे हैं।
बिल्कुल मैं यही कमा रहा हूँ, और इसमें मुझे कोई हर्ज नहीं है। उसमें से भी मैं आपको बता देता हूँ, मेरी सैलरी का सेवेंटी परसेंट हिस्सा मेरी ई एम आईज़ में चले जाता है।
अच्छा, ठीक, ओके, जी जी जी।
मैं गाड़ी ऑन करता हूँ जिसकी किश्त, जिसकी ई एम आई है, तो सब कुछ पब्लिक है और मुझे इसमें अच्छा लगता है।
तो मतलब आप मिनिस्टर रहते हुए बिल्कुल लो लाइफ जीते हैं, कोई ऐसा सीन नहीं है कि बड़ी महँगी गाड़ियाँ चाहिए।
मैं जब मैं मैं जब मैं जब लॉयर था तो मैं बहुत ज़्यादा पैसे कमा लेता था।
हम्म, हम्म, हम्म,
अब अब अपने शौक़ उतने कम कर लिए हैं, अपनी ज़रूरतें उतनी कम कर ली हैं और इतनी में रहना है।
जी। तो अगली चीज़ सर, लास्ट चीज़ जो आपके बारे में लोग पूछते हैं वो ये है कि आपकी फेवरेट कोट क्या है जो आपको मूव ऑन कर देती है आगे को कि यार अब मतलब बिल्कुल पॉजिटिव अच्छा,
मुझे जाकिर खान का एक शेर, मेरा व्हाट्सएप स्टेटस भी वही है कई सालों से, आ, मुझे बहुत अच्छा लगता है और मुझे मेरी ज़िंदगी मुझे उसने बहुत मोटिवेट किया कई सालों से और वो हमेशा रहेगा।
ओके, जी।
वो है, मेरी ज़मीन तुमसे गहरी है, याद रखना मेरा आसमां भी तुमसे ऊंचा होगा।
क्या बात है।
तो अगर आपको ऊंचा जाना है आपको अपनी ज़मीन गहरी करनी पड़ती है। तो this motivates me a lot.
Okay, तो आप ग्राउंडेड रहते हैं और आपको वैसी ही शायरी पसंद है और कोट्स पसंद है।
जी।
बहुत बढ़िया सर। तो हमने गूगल क्वेश्चंस भी आपसे किए। हरजोत बैंस जी, आपसे मिलके हमें बहुत बढ़िया लगा, मज़ा आया।
Same here.
हमें बिल्कुल ऐसा नहीं लगा हम किसी बहुत बड़े नेता के साथ खड़े हैं, हमें लगा कि हम <laughs> जी, बहुत बढ़िया।
नहीं, बहुत बड़ा नेता मैं हूँ भी नहीं, एक आम एक आम नौजवान हूँ और मुझे यही रहना है, मुझे यही रहना है।
तो हम आपको शुभकामनाएं देते हैं कि आपका जलवा इसी तरह बना रहे और जो आप चाहते हैं आप वैसा ही करता रहे।
Thank you.
और एजुकेशन पॉलिसी में आप बहुत बढ़िया काम करें।
बिल्कुल, और मिलते रहेंगे और अगली बार आपको किसी स्कूल में लेकर चलेंगे।
बिल्कुल सर, बिल्कुल, हम आपके साथ ज़रूर एक बार ग्राउंड पे जाएंगे और देखेंगे कि आप कैसे वहाँ पर बच्चों के साथ बातचीत करते हैं और क्या चीज़ें रहती है।
Thank you, thank you.
तो ये थे हमारे साथ पंजाब के Education Minister Harjot Bains जी। ऐसे ही और यंग मिनिस्टर्स के साथ हम आपको मिलवाते रहेंगे, उनसे बातचीत होगी, आपके हिस्से के सवाल होंगे और Aam Aadmi Party के बारे में भी बात होगी और ऐसी बहुत सी चीज़ों पे बात होगी जिसमें गूगल क्वेश्चन रहेंगे, बहुत सारी फनी टॉक्स होंगी। इसलिए बने रहिए Uncut के साथ। Bye bye.